मैं बात कर रहा था मंगल की राशि, वृश्चिक राशि के बारे में। वह तेज तरारपन तरीके से अपने आप को रिप्रेजेंट करते हैं। अगली राशि धनु राशि, जो गुरु की राशि है, नैतिकता से युक्त, सद आचरण सद्व्यवहारपूर्ण तरीके से रिप्रेजेंट करने वाले ऐसे व्यक्ति होते हैं, जो नैतिकता से संपूर्ण तरीके से वही कार्य करने वाले होते हैं। इनकी रुचि भी ऐसे काम में होती है, खासकर शिक्षा देने का कार्य, संस्था संबंधी क्लर्कल संबंधी काम, राइटिंग अर्थात लिपिक संबंधी कार्य। धनुराशि वाले राजनीतिज्ञ नहीं होते, उन्हें चिढ़ होती है राजनीति से, अपने आप को बचाव करने वाले होते हैं पॉलिटिकल फील्ड से। मकर राशि जो शनि की राशि है, बहुत ही सिद्धांतवादी होते हैं, न्यायप्रिय होते हैं। इनका मंगल बहुत स्ट्रांग होता है तो तेज तर्रारपन तरीके से रिप्रेजेंट करने वाले होते हैं। पेट संबंधी समस्या होती है, थोड़े से ये अपने आचरण को संभाल नहीं पाते। अगली राशि कुंभ राशि, जो शनि की राशि है, जो मकर राशि भी शनि की राशि है। कुंभ राशि वाले सेल्फ मेड होते हैं या अपना एम्पायर खुद बनाते हैं, किसी पे डिपेंडेंट नहीं रहते, किसी के सलाह को नहीं मानते हैं। चूंकि शनि की मूल त्रिकोण राशि है, कुंभ राशि का शनि जिसका चंद्रमा कुंभ राशि का हो, थोड़ा सा उनको उनके भाग्योदय में विलंब होता है। 36 के बाद ही बहुत तेजी से राइज करते हैं। अगली बार इसके बाद पश्चात मीन राशि, जो गुरु की मूल त्रिकोण राशि है। मीन राशि वाले वाणी में उनकी तीक्ष्णता होती है, वाणी में अस्पष्ट अस्पष्ट वक्ता का समागम किए रहते हैं, वाणी में दोष के साथ अपने आप को रिप्रेजेंट करने वाले होते हैं। चूंकि मीन राशि गुरु की राशि है, मीन राशि का बुध नीच का माना जाता है। यहाँ बुध अच्छा नहीं होता, उतनी ही लग्जरियस भौतिकतावाद और नैतिकता का संपूर्णता को यह मिला जुला के अपनी लाइफ को आगे बढ़ाते हैं। अर्थात <clears throat> मीन राशि वाले सुभत आचरण वाले भी होते हैं और फुली लग्जरियस लाइफ जीने वाले भी होते हैं। यह मेष राशि से मीन राशि तक की व्याख्या। चंद्रमा जिस राशि में होता है उस, उस राशि का जो अधिपति ग्रह है वह प्रभावी होता है। उस राशि से संबंधित कौन सा ग्रह नीच का है या उच्च का है, उस ग्रह का नेचर, फीचर, कैरेक्टर भी उस जातक विशेष में अप्लाई हो, हो, हो जाता है। अर्थात चंद्रमा मन का कारक है, मानसिक विचारधारा को यह इंक्लूड करता है कि चंद्रमा किस राशि में है, किस नक्षत्र के किस चरण में है। धन्यवाद। मैं प्रमिल चतुर्वेदी, ज्योतिषाचार्य, इलाहाबाद। नमस्ते।